नमस्ते, ब्रह्मांड के यात्री। आज हम ब्रह्मांड के दिल में गहराई से गोता लगाने वाले हैं। क्या आपने कभी सोचा है कि हम यहाँ क्यों हैं? तो अपनी सीट बेल्ट बांध लें, क्योंकि हम अंतरिक्ष और समय के माध्यम से एक रोमांचक यात्रा पर जा रहे हैं। आइए शुरुआत करते हैं एक छोटे से कण से जिसे TopQuark कहा जाता है। इसका जीवन काल इतना छोटा है कि एक मच्छर भी अमर लग सकता है। कल्पना कीजिए अगर आपका पूरा जीवन सिर्फ एक सेकंड के हिस्से के लिए हो। काफी पागलपन है ना? अब इसे बढ़ा लेते हैं। हमारे जीवन ब्रह्मांड की विशालता में भी उतने ही क्षणिक हैं। लेकिन इसका हमारे लिए क्या मतलब है? हम क्यों अस्तित्व में हैं? इस सारी ब्रह्मांडीय पागलपन का कोई उद्देश्य है क्या? सदियों से मनुष्यों ने सितारों की ओर देखा है, अर्थ की खोज करते हुए। हमारे पूर्वज विभिन्न मान्यताओं के साथ रहते थे, जिन्होंने उनके जीवन को एक अर्थ दिया। चाहे वे मान्यताएं सच हों या झूठ, उन्होंने उनके जीवन को अर्थपूर्ण बना दिया। अब विज्ञान और तर्क के साथ हम यह जानते हैं कि पृथ्वी गोल है, तारे विशाल गैस के गोले हैं और हमारा ब्रह्मांड असीमित है। तो हम इस ज्ञान के साथ क्या करते हैं? पहले हम सोचते थे कि पृथ्वी ही पूरा ब्रह्मांड है, लेकिन अब हम जानते हैं कि यह सिर्फ एक छोटा सा बिंदु है एक विशाल ब्रह्मांडीय मैदान में। और यहाँ एक दिलचस्प बात है, प्राचीन मिथकों के बावजूद हमें स्वर्ग, नरक या परलोक जैसी चीजों का एक भी सबूत नहीं मिला है। यह उड़ने वाले यूनिकॉर्न पर विश्वास करने जैसा है बिना किसी प्रमाण के। इन मिथकों के बिना क्या हम सिर्फ रोबोट हैं, ब्रह्मांड के नियमों से बंधे हुए? अगर ऐसा है तो इसका क्या मतलब है? क्या हम सिर्फ एक मशीन के पुर्जे हैं, जैसे TheMatrix में, जहां मनुष्यों का उपयोग बैटरी के रूप में किया जाता है मशीनों को पावर देने के लिए? खैर, अब कमर कस लें, क्योंकि विज्ञान के पास कुछ जवाब हैं। चलिए तर्कसंगत होते हैं और पता लगाते हैं कि हम यहाँ क्यों हैं। हम सिर्फ रोबोट नहीं हैं। हमारे पास चेतना है, जो स्वयं ब्रह्मांड का उपहार है। हमारा मस्तिष्क अपनी सभी विचित्रताओं और जटिलताओं के साथ हमें अनोखा बनाता है। चेतना कोई रहस्यमय आत्मा नहीं है, यह हमारे मस्तिष्क की अंतःक्रियाओं की एक उभरती हुई संपत्ति है। तो चलिए हमारे मस्तिष्क की अद्भुत शक्तियों को अपनाते हैं और देखते हैं कि ब्रह्मांड ने हमारे लिए क्या रखा है। लेकिन ठहरिए, हमारे उद्देश्य को सच में समझने के लिए आइए कुछ प्राचीन ज्ञान की ओर लौटते हैं हिंदू पुराणों से। इन प्राचीन ग्रंथों के अनुसार ब्रह्मांड एक दिव्य खेल, लीला है जिसे ईश्वर ने रचा है। प्रत्येक आत्मा, आत्मन, दिव्य का एक अंश है जो अपने वास्तविक स्वरूप को पहचानने की यात्रा पर है। हमारा उद्देश्य है हमारे कर्तव्यों, धर्म को पूरा करना और मोक्ष, मुक्ति की ओर बढ़ना। पुराणों में भगवान विष्णु ब्रह्मांड की रक्षा करते हैं, भगवान ब्रह्मा इसे बनाते हैं और भगवान शिव इसे नष्ट करते हैं ताकि चक्र फिर से शुरू हो सके। यह एक अनंत ब्रह्मांडीय नृत्य जैसा है। हम सिर्फ संयोगवश अस्तित्व में नहीं हैं, हम इस दिव्य खेल के प्रतिभागी हैं। हमारा जीवन अवसर है हमारे कर्तव्यों को निभाने का, सीखने का, बढ़ने का और अंततः दिव्य से एक होने का। हमारा ब्रह्मांड अविश्वसनीय रूप से विशाल है, जिसमें अधिकांश ग्रह निर्जन हैं। फिर भी हम यहाँ पृथ्वी पर जीवन से भरे हुए हैं। हमने सौरमंडल की खोज की है, दूर के आकाशगंगाओं में झांका है और फिर भी हम अकेले हैं। क्यों? ब्रह्मांड हमें क्या बताने की कोशिश कर रहा है? शायद ब्रह्मांड ने हमें खुद को समझने के लिए बनाया है। हम ब्रह्मांड का एक हिस्सा हैं जो पूरे को समझने की कोशिश कर रहे हैं। हमारी चेतना ब्रह्मांड का ही एक तरीका हो सकता है अपने अस्तित्व पर विचार करने का। और मजे की बात यह है कि हम इसमें काफी अच्छे हैं। हमने अनगिनत चुनौतियों का सामना किया है और अद्भुत तकनीकी उपलब्धियों वाली एक प्रजाति के रूप में विकसित हुए हैं। लेकिन यहाँ एक पकड़ है। हमारे जीवन काल ब्रह्मांड की तुलना में हास्यास्पद रूप से छोटे हैं। यह एक सेकंड की तुलना में एक अरब सालों के बराबर है। फिर भी हमने उस छोटे समय में अविश्वसनीय प्रगति की है। हमने तकनीक विकसित की है, अंतरिक्ष की खोज की है और यहाँ तक कि अपने जीवन को बढ़ाने के रहस्यों को भी खोलना शुरू कर दिया है। एंटी एजिंग रिसर्च से लेकर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस तक हम मानव होने की सीमाओं को पार कर रहे हैं। तो हमारा उद्देश्य क्या है? यह शायद आगे बढ़ते रहना है, खोज करना, निर्माण करना और समझना है। ब्रह्मांड विशाल और उदासीन हो सकता है, लेकिन हम इसे अर्थ, जीवन और चेतना से भर सकते हैं। हमारी चुनौती है हमारे मस्तिष्क, हमारी तकनीक और हमारी रचनात्मकता का उपयोग करना ब्रह्मांड को एक समृद्ध, जीवंत स्थान में बदलने के लिए। कल्पना कीजिए एक भविष्य की जहां मनुष्य आकाशगंगा में फैल जाएं, निर्जन ग्रहों को नए घरों में बदल दें।
हम ब्रह्मांड को जीवन और चेतना से भर सकते हैं, इसे थोड़ा कम अकेला बना सकते हैं। और कौन जानता है, शायद यही अंतिम उद्देश्य है, ब्रह्मांड को जीवन से भर देना। तो आप क्या सोचते हैं? क्या हम इस चुनौती के लिए तैयार हैं? क्या हम ब्रह्मांड को एक जीवंत, जीवित स्वर्ग में बदल सकते हैं? अपनी सोच को टिप्पणियों में साझा करें और हमें बताएं कि आपके जीवन को क्या अर्थपूर्ण बनाता है। अगली बार तक खोजते रहें, जिज्ञासु रहें और याद रखें, ब्रह्मांड आपका है, इसे खोजने के लिए। अधिक ब्रह्मांडीय रोमांच के लिए लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें। अगले वीडियो में मिलते हैं।